Hi everyone, this is Shubham again back with another video. और ये वीडियो का टॉपिक है Ground Clearance. Ground Clearance एक फीचर की तरह हो चुका है अब। जैसे गाड़ी में सनरूफ की चाह होती है आजकल, वैसे ही Ground Clearance की भी चाह होने लग गई है कार बायर्स को। और उसका रीज़न जो है वो है मार्केटिंग। जिस तरह की मार्केटिंग कार मेकर्स ने करी है that has been exceptional. तो गाइस, Ground Clearance की जब बात आती है तो जो भी कार बायर है आजकल वो चाहता है कि उसकी गाड़ी ऊंची से ऊंची हो, so that it can tackle bad roads. तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में मेरी Honda City 5th generation का Ground Clearance Test करके दिखाऊंगा। इससे आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में कितना Ground Clearance चाहिए आपको एक गाड़ी में, और कहीं उस Ground Clearance के लिए आप कुछ और तो सैक्रिफाइस नहीं कर रहे हो। बने रहिएगा इस वीडियो के एंड तक, आप लोगों को पूरी कहानी समझ में आ जाएगी। तो Ground Clearance का test दिखाने से पहले आप लोगों को मैं एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगा। जो आजकल Sedans आ रही हैं वो 165 mm से 170 mm तक का Ground Clearance ऑफर कर रही हैं। Even the Honda City has 165 mm। एक टाइम था जब 90s में, अर्ली 2000s में गाड़ी का Ground Clearance होता था 120 टू 130 mm, और तब के जो रोड कंडीशंस थे मेरे हिसाब से आज के रोड कंडीशंस से बहुत ही ख़राब थे, कई गुना ख़राब थे मैं तो कहूँगा। और आजकल तो इतना रोड इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव कर दिया है thanks to Nitin Gadkari and his team. इतने हाईवेज और एक्सप्रेसवेज बन रहे हैं, बन चुके हैं कि मुझे नहीं लगता कि उतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट रह गई है। लेकिन गाइज वही चीज़ है, जो दिखता है वो बिकता है, और कार कंपनीज ने ये फॉर्मूला कर लिया है crack, and they are pushing people to buy cars with a higher ground clearance, and उसमें उनका भी फ़ायदा है गाइज। सारे कार मैन्युफैक्चरर्स अब ऊंची गाड़ियां बना रहे हैं और उस ऊंचाई को देने के लिए वो और ज़्यादा कॉस्ट कटिंग करके बहुत सारी चीज़ें हटा ले रहे हैं गाड़ी में से। और आप लोग जानते होंगे कि Ground Clearance ऊंची करने से सेंटर ऑफ ग्रेविटी गाड़ी की उतनी स्टेबल नहीं रहती है, और गाड़ी का जो शेप है, जो जैसे जो sedan का जो शेप है, that helps the aerodynamics of the car so that it can cruise through the wind. जो हाई Ground Clearance वाली कार्स हैं उनमें आपको बहुत ज़्यादा बॉडी रोल मिलता है, उतना अच्छा राइड कंफर्ट नहीं मिलता है, ना ही उतना अच्छा स्पेस वो ऑफर कर रही हैं। But still people are all after higher ground clearance. मेरे हिसाब से हाई Ground Clearance वाली कार अगर आपको चाहिए तो वो होनी चाहिए four by four. That's what a real SUV is, just like Tata Safari back in those days, आज वाली नहीं। तो अगर आप Honda City लेने की सोच रहे हैं गाइस, और अगर आपके मन में थोड़ा सा भी सवाल है कि भाई इस गाड़ी का Ground Clearance कितना है, ये गाड़ी कैसी चलती है बैड रोड्स पर, और अगर रास्ता ख़राब है तो क्या मुझे अपनी गाड़ी ले जाने में मुझे डर लगेगा, गाड़ी नीचे से लगेगी, उन सब बातों का जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ।
तो सबसे पहले गाइस, sedan को चलाने का एक तरीका होता है। SUV में या फिर जो compact SUVs हैं उनको अगर आप ड्राइव करोगे बैड रोड्स के ऊपर, सबसे पहला फ़ायदा उन गाड़ियों के पास होता है कि एक्स्ट्रा Ground Clearance होता है, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा होता है, आपको सोचना नहीं पड़ेगा, आपको देखना नहीं पड़ेगा। तो अगर इनएक्सपीरियंस ड्राइवर है वो भी बहुत ईजिली उस गाड़ी को चला सकता है। दूसरी सबसे अच्छी चीज़ जो कि फ्रंट व्हील ड्राइव SUVs में आजकल आ रही है वो ये है कि गाड़ियों के टायर्स भी वाइडर होते हैं। तो wider tyres will of course provide you with extra grip which will make them more rugged over bad roads. Definitely वो डिफरेंस है, लेकिन वो कितना डिफरेंस है और वो डिफरेंस क्या उतना ज़्यादा है कि आप लोग बाकी चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार हैं। अगर आप बेस वेरिएंट क्रेटा का उठा के देखें और बेस वेरिएंट Honda City का उठा के देखें, आपको ज़मीन आसमान का डिफरेंस नज़र आएगा। और जहाँ तक guys better on road presence की बात है, Honda City ले लीजिए आप, फोक्सवैगन की वर्चस ले लीजिए, even the Skoda Slavia, well they really offer amazing road presence guys. मैं अपनी Honda City की बात करता हूँ, मुझे इस गाड़ी का रोड प्रेजेंस बहुत ही कमाल का लगता है। It is literally a head turner, it's a very good looking car. तो अब चलिए बात कर लेते हैं कि आपको कब एक हायर Ground Clearance वाली कार लेनी चाहिए। अगर आपका रोज़ का आना जाना है गांव देहात में, जहां पर बहुत ही ख़राब रास्ते हैं, रास्ते हैं ही नहीं, रोड है ही नहीं, वहां पर ज़रूर आपको एक हायर Ground Clearance वाली कार लेनी चाहिए। जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो में बताया है कि Ground Clearance देने के चक्कर में कार मैन्युफैक्चरर्स बहुत सारी चीज़ों पे कॉस्ट कट करते हैं। बहुत सारे कार मैन्युफैक्चरर्स आजकल आपको देखने को मिलेंगे who are providing with turbo charge down sized engines in their car, जो कि सस्ते पड़ते हैं। लेकिन guys, there is no replacement for displacement and those engines will not offer you a smooth city drive which a naturally aspirated engine will. But that is a topic for discussion for some other day. अगर आप अपनी फैमिली के साथ पहाड़ों पर जाने के शौकीन हैं तो फिर definitely I think you should go for sedans instead of a raised hatchback, because sedan में जो ड्राइविंग फील आएगा, जो कॉर्नरिंग एबिलिटी आपको sedan प्रोवाइड करेगी, वो कभी भी कोई रेज्ड हैचबैक आपको प्रोवाइड नहीं कर सकती guys. The comfort which your family will have, you know the space, ये सब आजकल के कार बायर्स सैक्रिफाइस कर दे रहे हैं for a bit of higher ground clearance in their car. तो अगर आप मेरे चैनल को फॉलो करते हो तो आप लोगों ने शायद मेरे मनाली वाले वीडियोस देखे होंगे। तो अभी मैं लास्ट मंथ मनाली गया हुआ था और मैं Honda City से ही गया था मनाली अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ, and we tested the ground clearance of this car over there in Manali. So now I will show you how it performed in worst of the road conditions there in Manali. जैसा कि आप लोग देख पा रहे होगे गाइस, रोड ही नहीं है। ऐसी भी जगह हम लोग गए हैं जहाँ पर रोड ही नहीं थी और ऐसी ऐसी जगहों पर भी मैंने गाड़ी को निकाला जहाँ पर एक तरफ तो मिट्टी की सड़क थी और दूसरी तरफ खाई थी, बिल्कुल उतनी ही जगह थी जितने में गाड़ी निकल जाए। और इस गाड़ी में बिल्कुल भी मुझे कोई इशू नहीं आया गाइस, ना गाड़ी एक बार भी नीचे से लगी और ना ही इस गाड़ी में मुझे कॉन्फिडेंस नहीं आया कि मैं नहीं निकाल पाऊंगा। तो अगर आप लोगों को sedan खरीदनी है, there are some downsides which I would like to tell you. आप किसी ब्रेकर के ऊपर से आंख बंद करके फर्राटे से गाड़ी नहीं निकाल सकेंगे। निकालने को तो आप निकाल लोगे, लेकिन मुझे नहीं लगता आप लोगों को ऐसा करना चाहिए। Even if you have a higher ground clearance car और even a four by four vehicle, if you will love and respect your car, the car will also reward you with the same. तो आपको हमेशा जब भी ख़राब रास्तों से जाना होगा sedan को लेके, तो आपको अपना स्पीड थोड़ी सी कम करनी पड़ेगी और आराम से ही आप जा सकते हो। अगर आप गाड़ी को तेज़ी से निकालोगे, बहुत तेज़ी से, तो आपको उतना स्टेबिलिटी नज़र नहीं आएगी sedan में, बिकॉज, बिकॉज sedan में सॉफ्ट सस्पेंशन होता है which is comfort oriented. SUVs या फिर रेस्ड हैचबैक्स में आपको स्टिफ सस्पेंशन मिलता है which is meant for bad road. Simple हिसाब है गाइस, अगर आपको ख़राब रास्तों पे बहुत ज़्यादा जाना होता है तो सिंपल आप SUV ले लीजिए, लेकिन अगर आपको ख़राब रास्तों पे कभी-कभी जाना होता है, कोई ज़रूरत नहीं है SUV लेने की। बहुत ही केपेबल कार्स हैं ये, एंड 165 mm और 170 mm of ground clearance is more than enough. तो उम्मीद करता हूँ गाइज आप लोगों का Ground Clearance का जो कंफ्यूजन है वो थोड़ा कुछ हद तक तो कम हुआ होगा। So thank you very much for watching this video and I will meet you in my next video now guys. So take care and enjoy the drive.